याद होगा आपको ये मैच भारत और न्यूजीलेंड सेमी फाइनल मैच टीम इडिया वर्ल्ड कप चीतने की तरफ बढ़ती दिखाई दे रही थी लेकिन इस मैच बेचो हुआ उसने भारतियों को हैरान कर दिया 240 रनों के लक्षे का पीछा करते हुए टीम इडिया जबर्दस तरीके से आउट हो गई दिखगज फेल हो गई तब धोनी और जड़या ने भारतियों की रुख गई हारट पीट को दोबारा से शुरू कर दिया था हर कोई सोचने लगा था कि अब तो जीत हो जाएगी लेकिन आखिर में हार हो गई भारत में धोनी सब के निशाने पर आ गए हर कोई उनको कह रहा है कि उनकी धीमी बल्लेबाजी की वज़े से भारतिय टीम हार गई आप देखें धौनी के सब्सक्राइब कर देखें यह कोई बेजिती वाली बात नहीं है वह देखी वह यह चाहते हैं कि किरकेट जीते वह देखिए वह मैं सच बता हुसाइद हो सकता है चोटी में बड़ी बात वो सचन जैसे नहीं है इस तर आया जिसने दौनी ने असी ब जाल दियाल पुरा लोड जिटेजा मारेगा मैं रोक के रखूंगा यह तो गलत ता दोनों मिलके मारता उनने धौनी ने जो बॉल फाया है लेकिन पड़े उसी मुलक में ऐसा नहीं है उनका सोचना अलग है पाकिस्तान क्रुकेट के मैदान पर भारत का चिर वोरुदी है का पुठाओ या ना उठाओ पाकिस्तानी टीम की जट वाली अर्थी उठनी चाहिए भारत ये को एक क्रुकेट धर्म तो यही कहता है पूर पर ट्रेंड कर रहा है है लोग लगातार ट्वीट कर रहे हैं जैसे भारत की उम्मीद एख़त मुई पाकिस्तानी ट्वीटर पर एक्टिव वे धोनी और वो लहराने लगे अब देखे किस सरा से टॉप ट्रेंड कर रहे हैं लोग रुख नहीं यह तस्वीरे देखकर आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तानी भी धोनी को कितना प्यार करते हैं इसे कहते हैं sports split जहां खेल और खिलाडी से इतर और कुछ नहीं केल सिर्फ खेल है मौनव सभ्यता को सभ्यता बनाने वाला और जिस सरीके से पाकिस्तान पहली बार कम से कम कुछ अच्छा करता है जरूर नसरा जिस तरीके से पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर धोनी की तारीफ कर रहे हैं उससे तो कम से कमी समझाता है कि धोनी अभी और टटेंगे इस वीडियो के शेयर जरूर कीचे लाइक कीचे